हाय फ्रेंड्स, मैं अपूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MP SUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Madhya Pradesh daily current affair की series73 के बारे में। और आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे 15 SEPTEMBER 2020 के CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चंस के बारे में। 15 SEPTEMBER 2020 से मध्य प्रदेश CURRENT AFFAIRS के जितने भी क्वेश्चन बन सके हैं उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर अगर हम बात करें फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की, हाल ही में मध्य प्रदेश में 16 से 23 SEPTEMBER तक कौन सा सप्ताह मनाया जाएगा? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा, गरीब कल्याण सप्ताह। ठीक है, मध्य प्रदेश में 16 से 23 SEPTEMBER तक गरीब कल्याण सप्ताह मनाया जा, जाएगा और गरीब कल्याण सप्ताह के तहत प्रत्येक दिन अलग-अलग विभागों से संबंधित कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। यहाँ पर हम बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश के विधायक श्री गोवर्धन सिंह दांगी का आकस्मिक निधन हो गया है। वे किस विधानसभा सीट से विधायक थे? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा, ब्या-, ब्यावरा। ठीक है, हाल ही में मध्य प्रदेश के विधायक श्री गोवर्धन सिंह दांगी का आकस्मिक निधन हो गया है। ये मध्य प्रदेश के ब्यावरा विधानसभा सीट से विधायक थे। अगर हम यहाँ पर बात करें ब्यावरा की तो ये राजगढ़ जिला, ठीक है, राजगढ़ जिले के अंतर्गत आने वाली एक विधानसभा सीट है ब्यावरा। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है कि ब्यावरा राजगढ़ जिले के अंतर्गत आने वाली विधानसभा सीट है और यहाँ के अभी तत्कालीन विधायक श्री गोवर्धन सिंह दांगी जी का निधन हो गया है। यहाँ पर अब हम बात करेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जिले में चिन्हांकित नवनिर्मित कितनी आंगनवाड़ी भवनों का वर्चुअल लोकार्पण सिंगल क्लिक के माध्यम से करेंगे? अगर यहाँ पर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, 601। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के जिलों में चिन्हांकित नवनिर्मित 601 आंगनवाड़ी भवनों का वर्चुअल लोकार्पण सिंगल क्लिक के माध्यम से करेंगे और ये लोकार्पण 17 SEPTEMBER को किया जाएगा। ठीक है, ये आप याद रख रहे, रख लेना कि मध्य प्रदेश में 17 SEPTEMBER को महिला बाल विकास विभाग द्वारा निर्धारित शिवराज सिंह चौहान जी नवनिर्मित 601 आंगनवाड़ी भवनों का वर्चुअल लोकार्पण सिंगल क्लिक के माध्यम से करेंगे और आंगनवाड़ी स्तर पर कुपोषित बच्चों को दूध वितरण किया जाएगा। और अगर हम यहाँ पर बात करें तो इसी अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान बच्चों की माताओं से भी संवाद करेंगे और गरीब कल्याण सप्ताह के अंतर्गत 17 SEPTEMBER को मुख्यमंत्री डिंडोरी जिले के तेजस्वी समूह तथा अन्य स्व सहायता समूहों की महिलाओं से चर्चा करेंगे और मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना के हितग्राहियों तथा लाडली लक्ष्मी योजना की बालिकाओं को छात्रवृत्ति का भुगतान भी सिंगल क्लिक के माध्यम से करेंगे। ठीक है, कब करेंगे? तो ये सत्रह सितंबर को ये कार्यक्रम किया जाएगा। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। यहाँ पर हम बात करेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश मंत्रिपरिषद ने कौन से शहर में मेट्रो रेल परियोजना के क्रियान्वयन के लिए मेट्रोपॉलिटन एरिया यानी कि महानगर क्षेत्र गठित करने का निर्णय लिया है? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर होगा, भोपाल इंदौर। ठीक है, भोपाल व इंदौर उपयुक्त दोनों में मेट्रोपॉलिटन एरिया गठित करने का निर्णय लिया गया है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर है। और मेट्रोपॉलिटन यहाँ पे जो एरिया है इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। मंत्री परिषद की मीटिंग की गई थी मध्य प्रदेश में। ठीक है, ये कब हुई थी तो ये आपको याद रखना है, पंद्रह सितंबर को मंत्री परिषद की बैठक हुई थी मध्य प्रदेश में। और मंत्री परिषदों ने भोपाल व इंदौर शहर में मेट्रो रेल परियोजना के क्रियान्वयन के लिए मेट्रो एरिया महानगर क्षेत्र गठित करने का निर्णय लिया है। और भोपाल महानगर क्षेत्र में भोपाल निवेश क्षेत्र तथा मंडीदीप निवेश क्षेत्र सम्मिलित होंगे और इंदौर महानगर क्षेत्र में महू निवेश क्षेत्र तथा पीतमपुर निवेश क्षेत्र को जोड़ा जाएगा। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है कि मैं मेट्रोपॉलिटन एरिया जो महानगर क्षेत्र गठित करेंगे तो इसमें भोपाल में महानगर क्षेत्र, भोपाल में निवेश क्षेत्र में तथा मंडीदीप निवेश क्षेत्र सम्मिलित होंगे भोपाल से, और इंदौर महानगर क्षेत्र में महू निवेश क्षेत्र तथा पीतमपुर निवेश क्षेत्र को इसमें शामिल किया जाएगा। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश मंत्रिपरिषद ने निःशक्त जन बालक बालिकाओं के लिए प्रदेश के किस जिले में स्टेडियम निर्माण के लिए सात दशमलव नौ जीरो दो यानी कि seven point nine zero two hectare भूमि आवंटित करने संबंधी प्रस्ताव का अनुमोदन किया। अगर हम यहाँ पर बात करें तो मध्य प्रदेश के ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, ग्वालियर। अभी मंत्रिपरिषद की बैठक हुई थी पंद्रह सितंबर को रखी गई थी। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो निःशक्त जन बालक बालिकाओं के लिए प्रदेश के ग्वालियर जिले में स्टेडियम निर्माण के लिए जो भूमि आवंटित करने संबंधी प्रस्ताव रखे गए थे यहाँ पर। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है कि मध्य प्रदेश में पहली बार निःशक्त जन बालक बालिकाओं के लिए स्टेडियम तैयार किया जाएगा और ये मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले में बनाया जाएगा ये स्टेडियम, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले में बाबई मोहसा में मेडिकल डिवाइस पार्क बनाया जाएगा? अगर हम यहाँ पर बात करें मेडिकल डिवाइस पार्क की तो यह मध्य प्रदेश के ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा होशंगाबाद में, ठीक है। मध्य प्रदेश में मेडिकल डिवाइस पार्क की स्थापना के प्रस्ताव को भी मंत्रिपरिषद द्वारा अनुमोदन प्रदान किया गया है। और अगर हम यहाँ पर बा, बात करें तो भारत सरकार के रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय की प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत जो यह मेडिकल डिवाइस पार्क है ये विकसित किया जाएगा, ठीक है। किसके द्वारा किया जाएगा? तो भारत सरकार के रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय की प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत विकसित होने वाले इस पार्क में आने वाली विनिर्माण इकाइयों को योजना के अनुरूप विशेष वित्तीय सुविधाएं भी उपलब्ध कराई जाएंगी और होशंगाबाद जिले के बाबई मुहासा में यह पार्क स्थापित होगा, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है कि बाबई मुहासा एक जो ये क्षेत्र है, एरिया है, यह मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के अंतर्गत आता है और यहाँ पर मेडिकल डिवाइस पार्क की स्थापना की जाएगी। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे सेवेंथ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश में मंत्रिपरिषद की बैठक में कौन सी योजना के क्रियान्वयन के लिए 314 करोड़ चौवन लाख रुपए की प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की गई है? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, अटल भूजल योजना, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, अटल भूजल योजना। मध्य प्रदेश में मंत्रिपरिषद की बैठक में अटल भूजल योजना के क्रियान्वयन के लिए 314 करोड़ चौवन लाख रुपए की प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की गई है। और योजना के अंतर्गत अगर हम बात करें तो जो अटल भूजल योजना को स्वीकृति प्रदान की गई है तो इसके अंतर्गत बुंदेलखंड अंचल, मध्य प्रदेश का जो बुंदेलखंड अंचल आता है, यहाँ के छह जिले, आप नाम नोट करना चाहें तो कर सकते हैं। मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड अंचल के इसमें छह जिले, जिनमें क्रमशः सागर, दमोह, छतरपुर, टीकमगढ़, पन्ना तथा निवाड़ी के नौ विकास खंड क्रमशः सागर, पथरिया, छतरपुर, नौगांव, राजनगर, बल्देवगढ़, निवाड़ी, पलेरा एवं अजयगढ़ की 678 ग्राम पंचायतों के क्षेत्र के भूजल स्तर में सुधार होगा। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि यहाँ पर आप इतना यहाँ याद रख सकते हैं कि ये अटल भूजल योजना को स्वीकृति प्रदान की गई है और इसमें मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड अंचल के छह जिलों को इसमें जोड़ा जाएगा, जिसमें कौन कौन से जिले हैं? सागर, दमोह, छतरपुर, टीकमगढ़, पन्ना तथा निवाड़ी। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे एट्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश में जल जीवन मिशन के अंतर्गत रेट्रोफिटिंग योजना, ठीक है, जल जीवन मिशन के अंतर्गत रेट्रोफिटिंग योजना में छतरपुर जिले के किस विकास खंड में चौंतीस लाख इकसठ हजार रुपए की स्वीकृति लोक स्वास्थ्य यांत्रिक विभाग द्वारा जारी की गई है? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा। ठीक है, गौरीहार। हाल ही में मध्य प्रदेश में जल जीवन मिशन के अंतर्गत रेट्रोफिटिंग योजना में मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के गौरीहार विकास खंड, ठीक है, गौरीहार विकास खंड में चौंतीस लाख इकसठ हजार रुपए की स्वीकृति लोक स्वास्थ्य यांत्रिक विभाग द्वारा जारी की गई है। और इसमें सफल स्रोत निर्माण, विद्युत सबमर्सिबल पंपों की स्थापना, जल वितरण नलिकाओं का बिछाना एवं जोड़ना आदि कार्यों की प्रक्रिया मैदानी स्तर पर प्रारंभ की जा चुकी है इस कार्य के अंतर्गत। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और इन जल संरचनाओं का कार्य चार माह में पूर्ण किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। इसमें क्रियाशील घरेलू कनेक्शन से ग्रामीण क्षेत्र में पेयजल आपूर्ति की जा सकेगी। ठीक है, तो जो घरेलू नल कनेक्शन ग्रामीण क्षेत्रों में इससे दिए जाएंगे, जिससे जो पेयजल की आपूर्ति है उसको पूरा किया जा सके। और इसका जो टारगेट है वो चार माह की अवधि का है, इसका जो जितना भी कार्य है उसको कंप्लीट करने का टारगेट, ठीक है, चार माह रखा गया है। इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे नाइन्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश अध्यात्म संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री सुश्री उषा ठाकुर ने कब डॉक्टर उमाशंकर नगायच द्वारा लिखित पुस्तक यथा समय का विमोचन किया है? अगर हम यहाँ पर बात करें पुस्तक की तो पुस्तक का नाम है यथा समय। ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश की अध्यात्म संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री सुश्री उषा ठाकुर जी ने यथा समय पुस्तक का विमोचन किया है। और इस पुस्तक के राइटर कौन है? तो डॉक्टर उमा शंकर जी हैं इस पुस्तक के इस पुस्तक मतलब कि इनके द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है। किसके द्वारा? तो डॉक्टर उमाशंकर नगायच जी के द्वारा। और इसका विमोचन किया है मध्य प्रदेश की अध्यात्म संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर जी ने। ठीक है, अगर हम यहाँ पर बात करें तो इन्होंने इस पुस्तक का विमोचन किया है 15 SEPTEMBER 2020 को। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि इन्होंने इस पुस्तक का विमोचन कब किया है, तो 15 SEPTEMBER 2020 को मध्य प्रदेश की अध्यात्म संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री सुश्री उषा ठाकुर ने यथा समय पुस्तक का विमोचन किया है। अगर हम यहाँ पर बात करें तो अपर मुख्य सचिव अध्यात्म श्री मनोज श्रीवास्तव और संचालक संस्कृति श्री अदिति कुमार त्रिपाठी भी इस अवसर पर उपस्थित थे और पुस्तक की भूमिका अपर मुख्य सचिव श्री मनोज श्रीवास्तव ने लिखी है। तो ये भी आपको याद रखना है कि जो पुस्तक की भूमिका है वो अपर मुख्य सचिव श्री मनोज श्रीवास्तव ने लिखी है। ठीक है, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो पुस्तक यथा समय ऐसे शोध आलेखों का संग्रह है जिनका सृजन समय समय पर साम, सामयिक आवश्यकता और अनुकूलता को ध्यान में रखते हुए किया गया है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो प्रत्येक आलेख ज्ञान के विकास, अवधारणात्मक स्पष्टता और शोध प्रवण प्रकृति से समृद्ध है। यह विकीर्ण और स्फुट निबंधों का संकलन नहीं है, क्योंकि इन सब लेखों को एक सूत्र में पिरोने वाली भारतीय संस्कृति दृष्टि स्वामी दयानंद सरस्वती, महर्षि पतंजलि, आदि शंकराचार्य, गुरु गोविंद सिंह, भगवान श्री कृष्ण और कवि निराला आदि पर काफी रोचक लेख हैं। ठीक है, तो ये पुस्तक यथा समय ये पूरा इसकी डिटेल थी यहाँ पर। और अगर हम यहाँ पर बात करें तो जो उमाशंकर जी हैं जिन्होंने यह पुस्तक लिखी है, ये जवाहर बाल भवन के संचालक हैं। जवाहर बाल भवन भोपाल में है, उसके संचालक हैं डॉक्टर उमाशंकर नागायच जी और इन्हीं के द्वारा ये पुस्तक यथा समय लिखी गई है। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे टेंथ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश के कौन से पॉलीटेक्निक कॉलेज को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में विकसित किया जाएगा? इस इससे पहले मैं आप लोगों को बता चुकी थी कि मध्य प्रदेश के जो महाविद्यालय हैं या कॉलेज हैं उनको सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का दर्जा दिया जाएगा और कुछ इसमें नए विश्वविद्यालय भी खोले जाएंगे।
इसी के अंतर्गत अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश के ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ राइट आंसर होगा, शिवपुरी पॉलिटेक्निक कॉलेज जो मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में है, ठीक है, इसको सेंटर फॉर एक्सीलेंस के रूप में विकसित किया जाएगा। और अगर हम यहाँ पर बात करें तो शिवपुरी पॉलिटेक्निक कॉलेज को सेंटर फॉर एक्सीलेंस के रूप में विकसित किया जाएगा और सभी प्रकार के आधुनिक तकनीक से लैस यह कॉलेज एक आदर्श उदाहरण प्रस्तुत करेगा। यह बात तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्री मध्य प्रदेश श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया ने विभागीय गतिविधियों की समीक्षा के दौरान कही। ठीक है, उन्होंने कहा है कि मध्य प्रदेश में पॉलिटेक्निक कॉलेज एवं आईटीआई को सशक्त और आकर्षक आकर्षक बनाना होगा, जिससे क्या होगा कि इस संस्थानों में ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी एडमिशन लेंगे और टेक्निकल एजुकेशन की शिक्षा को ग्रहण कर सकेंगे। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और मंत्री श्रीमती सिंधिया ने कहा कि आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के लिए तकनीकी शिक्षा के क्षेत्र में नवाचार कर इसे आ, मतलब कि रोजगार के अवसर इसके माध्यम से बढ़ाए जाएंगे। और उन्होंने अधिकारियों को ऑनलाइन काउंसलिंग, प्रवेश प्रक्रिया आदि की भी मॉनिटरिंग के निर्देश दिए हैं। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। ठीक है, तो आज के हमारे CURRENT AFFAIRS के जितने भी क्वेश्चन थे ये कंप्लीट हो गए हैं। अब हम यहाँ पर बात करेंगे स्टैटिक जीके के क्वेश्चन की। आज का हमारा स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पवन चक्कियां किस जिले में हैं? ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक राइट आंसर है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी से रिलेटेड है कि यहाँ पर प्रदेश का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा क्षेत्र किस जिले में स्थापित है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक राइट आंसर है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर नहीं दे रहे हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दें और क्वेश्चन को देखें कि ये क्वेश्चन आपके स्टैटिक जीके के हैं और ये प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर वगैरह में आ चुके हैं और अपकमिंग एग्जाम में आने के चांसेस हैं। ठीक है, तो आप लोग इनको इनके आंसर कमेंट बॉक्स में देते रहिए ताकि आप लोगों की भी प्रैक्टिस होती रहे। ठीक है, और यहाँ पर हम बात करेंगे अब 15 SEPTEMBER 2020 के प्रश्नों के सही उत्तर के बारे में। अगर हम यहाँ बात करें तो कल का फर्स्ट क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश में चंदेल शासकों का प्रमुख नगर था। तो ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ राइट आंसर था, अजयगढ़। ठीक है, अजयगढ़ मध्य प्रदेश के जो चंदेल शासक थे उनका प्रमुख नगर था। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे मध्य प्रदेश में कहाँ पर चित्रगुप्त मंदिर है। तो ये इसमें जो चारों ऑप्शन थे वो यहाँ पर गलत थे। अगर हम यहाँ पर बात करें तो सही उत्तर खजुराहो है। ठीक है, यहाँ पर खजुराहो ऑप्शन में नहीं था, ये बाय मिस्टेक नहीं लिख पाई थी मैं, और यहाँ पे कोई और ऑप्शन था, शायद रीवा था। तो आपको रीवा या उज्जैन, रतलाम, मंदसौर ये ऑप्शन नहीं थे। यहाँ पर राइट आंसर है खजुराहो। ठीक है, मध्य प्रदेश में खजुराहो में चित्रगुप्त मंदिर है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है।
इस टाइप से आज के CURRENT AFFAIRS की जो हमारी सीरीज थी ये कंप्लीट होती है। और यहाँ पर हम बात करेंगे कि अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और आप लोगों को वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं आप लोगों के लिए और लेटेस्ट वीडियोस CURRENT AFFAIRS की पर डे बनाती रहूँ और जितनी भी लेटेस्ट अपडेट है मध्य प्रदेश एग्जाम से रिलेटेड उनको लाती रहूँ। Thank you.